नमस्कार दोस्तों, 15 मार्च 2021 के Daily Editorial Discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आज डिस्कस करेंगे। वैसे तो मैं आज आपके साथ चार एडिटोरियल्स डिस्कस करने वाला हूं। पहला एडिटोरियल है forestalling a cyber Pearl Harbor. Recently Recorded Future नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन ने न्यूयॉर्क में, यूएसए में बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है ये, इस ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट दी और रिपोर्ट में बोला कि अक्टूबर 2020 के लगभग जो नवी मुंबई में, मुंबई में और देश के और भागों में जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनके ऊपर अटैक हुए थे, दो पोर्ट सेक्टर की कंपनीज हैं उनके ऊपर अटैक हुए थे, वो attack China based hacker groups ने करवाए थे। तो इंडिया के सामने साइबर फील्ड में जो चैलेंज है फ्रॉम चाइना वो कितना बड़ा है, और केवल इंडिया के सामने भी नहीं, यूएस जैसी कंट्रीज के सामने भी फ्रॉम चाइना साइबर अटैक का जो आप कह सकते हो थ्रेट है वो कितना बड़ा है। और खास बात यह है कि ये जो साइबर अटैक्स हैं ये केवल चाइना नहीं करवाता है, यूएस, रशिया जैसी कंट्रीज भी करवाती हैं। और अभी के समय पे इतनी स्पीड से साइबर अटैक्स हो क्यों रहे हैं? क्या हमारे प्रोफेशनल्स के पास या यूएस ऑस्ट्रेलिया के प्रोफेशनल्स के पास प्रॉपर सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स नहीं है क्या कि वो इस प्रकार के साइबर थ्रेट्स को रोक पाए? तो यहाँ पे एक पॉइंट और बताया गया कि जो भी सॉफ्टवेयर्स बनाए गए हैं बड़ी-बड़ी वेस्टर्न कंपनीज के द्वारा, उन सॉफ्टवेयर्स में डिलिबरेटली कुछ कमियां छोड़ी गई हैं, उन कमियों को एक्सप्लॉइट करके ये चाइनीज हैकर्स ये अटैक करते हैं। वो कमियां इन बड़ी-बड़ी वेस्टर्न कंपनीज ने इसलिए छोड़ी थी ताकि उन कंपनियों को लूप होल को इस्तेमाल करके एक नया वायरस इंट्रोड्यूस करके फिर उसका एंटीडोट देके ज्यादा पैसा कमाया जाएगा। लेकिन ज्यादा पैसा कमाना तो दूर, उस वल्नरेबिलिटी का चाइना यहाँ पे फायदा उठा रहा है। पूरा इशू क्या है इसको मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट जो न्यूज है वो जॉब क्रंच को लेके है कि ये जो रिसेंटली आपका हरियाणा में, ठीक है, और एक और स्टेट है आपका आंध्र प्रदेश में, यहाँ पे जॉब्स को रिजर्व किया गया है लोकल्स के लिए। तो इसके रिस्पेक्ट में आर्टिकल है job reservation in private sector अलग से डिस्कस करूंगा, मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे चार ऑलरेडी मेजर आर्टिकल्स हैं। एक आर्टिकल यहाँ पे क्वाड के ऊपर है, इसको डिस्कस करूंगा। क्वाड के ऊपर मैंने कोई अलग से वीडियो नहीं बताई, करंट अफेयर्स में एक दो इंडिविजुअल वीडियोस में मैंने क्वाड में जो कुछ भी हुआ, रिसेंट मीटिंग जो हुई थी क्वाड की, उसमें क्या क्या हुआ उसको बताया। यहाँ पे एक प्रॉपर छोटे से आप कह सकते हो आर्टिकल में क्या क्या टोटल एग्रीमेंट साइन किए गए इस क्वाड के दौरान, कौन कौन से फील्ड में क्वाड में बात की गई है और किस हद तक ये जो क्वाड का स्टेटमेंट है वो चाइना के अगेंस्ट जा रहा है, उसके बारे में बहुत सकिंक्टली यहाँ पे बताया गया है, इसको देखेंगे। नेक्स्ट है सैल्यूटरी रिमाइंडर। 31 मार्च की डेडलाइन है क्विनकेनुअल रिव्यू की, मतलब five yearly review. Five yearly review किसका? हमारे देश की मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क का और इन्फ्लेशन टारगेटिंग का।
तो अभी फरवरी का इन्फ्लेशन डाटा सामने आया है, तो जनवरी 2021 का जो इन्फ्लेशन डाटा था और फरवरी 2021 का जो इन्फ्लेशन डाटा है, फरवरी में इन्फ्लेशन बढ़ा है। तो चूँकि इन्फ्लेशन बढ़ा है तो अलग-अलग सेक्टर्स में क्या-क्या इन्फ्लेशन है, तो फूड ग्रेन्स में, वेजिटेबल सेक्टर में, फूड एंड बेवरेजेस में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में, ट्रांसपोर्ट में, कम्युनिकेशन में, इसमें क्या इन्फ्लेशन चल रहा है, इसके कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं, इन स्टैटिस्टिक्स को समझेंगे। नेक्स्ट एक आर्टिकल है making sense of Rahul Gandhi politics. देखिए इस आर्टिकल को मैं अलग से डिस्कस करूँगा आपके साथ, इसमें एग्जाम्स के पॉइंट का कुछ नहीं है, लेकिन एक बहुत अच्छा थॉट प्रोसेस है। राजेश महापात्रा जी ने इस आर्टिकल को लिखा है, रोहन डिसूजा ने इसमें इनपुट्स दिए हैं। इनका बोलना यह है कि आज की डेट में राहुल गांधी को नाना प्रकार से क्रिटिसाइज किया जाता है। कुछ लोग राहुल गांधी जी को बोलते हैं कि इनके अंदर दिमाग थोड़ा कम है, कुछ लोग बोलते हैं कि उतने शार्प नहीं है, बट आज की डेट में भी ये जो कांग्रेस के हेड है राहुल गांधी जी, ये बीजेपी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। कैसे ये बहुत बड़ा खतरा है उसके बारे में आर्टिकल में बात करी गई है, अलग से डिस्कस करूँगा, यहाँ पे तो नहीं। ये एक जर्नलिज्म बेस्ड आर्टिकल छपता है हर सैटरडे, हर मंडे, तो मैं इसको डिस्कस नहीं करता हूँ। और future force for future wars, यहाँ पे बताया गया है कि देखिए आर्मी तो है ही हमारी, ठीक है, पुलिस है। अगर आप बात करो हमारे देश में तो हमारे देश की सिक्योरिटी के लिए, एक्सटर्नल और इंटरनल सिक्योरिटी के लिए जो फोर्सेस हैं, एक आर्मी है, बाहर सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस हैं, देश के अंदर पुलिस फोर्सेस हैं, लेकिन इसके अलावा एक और फोर्स की जरूरत है। वो कौन सी फोर्स है? Future force for future wars. आगे आने वाली जंगों में एक नई फ्यूचर फोर्स डेवलप करनी पड़ेगी। इस फ्यूचर फोर्स का कॉन्सेप्ट इंडिया में क्या है, वॉर का कंसेप्ट इंडिया में क्या है, वॉर का कंसेप्ट दुनिया में क्या है, और क्या इस प्रकार के फ्यूचर फोर्स को यूएस में और दूसरी कंट्रीज में बनाने की कोशिश की गई है, इसके बारे में यहाँ पे बात करी गई है। इस आर्टिकल को लिखा है लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चैत जी ने। ये former chief of integrated defence staff and general officer commanding in chief central army रह चुके हैं, तो इनके व्यू पॉइंट्स भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। तो इतने आर्टिकल्स आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर नहीं किया है, इस वीडियो को शेयर नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो बिल्कुल कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए और मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर ही बन सकते हैं। रमेश सिंह इकोनॉमिक्स शुरू हो चुकी है, जिसको ना पता हो मैंने कल रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स की फर्स्ट वीडियो अपलोड कर दी है, तो आप मेरे चैनल के Playlist सेक्शन में जा सकते हैं या रिसेंट वीडियोस में जा सकते हैं। अगर अभी आप एडिटोरियल देख रहे हो और आपको रमेश सिंह का पहला पार्ट दिख जाएगा, तो अब आप एक रमेश सिंह के ट्वेल्थ रिवाइज एडिशन की किताब खरीद के उसको मेरे साथ पढ़ सकते हो। चूंकि ऑलमोस्ट सारी की सारी वीडियोस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, तो आप ज्वाइन बटन दबा सकते हो। एनसीईआरटी की Playlist भी है, लक्ष्मीकांत पॉलिटी कंप्लीट कर चुका हूँ मैं, स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीट कर चुका हूँ, तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ के लिए। और भी जो मैं लेक्चर्स बनाता हूँ उसकी पीडीएफ भी टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड करूंगा मैं। और जो भी मेरे आप कह सकते हो लेटेस्ट वीडियोस अपलोड होती है यूट्यूब चैनल पे, जिसके नोटिफिकेशंस कभी-कभी यूट्यूब की तरफ से नहीं आते, वो नोटिफिकेशंस आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं future force for future wars. Recently Gujarat के केवड़िया नाम की जगह पे कंट्री की टॉप मिलिट्री लीडरशिप को हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने एड्रेस किया। और मोदी जी ने क्या बोला? He asked the top commanders to develop the military into a future force while taking note of the rapidly changing technological landscape. मतलब जो हमारी मिलिट्री है वही हमारे देश को गार्ड करेगी, लेकिन इस मिलिट्री को एक अलग ही प्रकार की फोर्स में बदलने की बात कर रहे हैं मोदी जी। और ये अलग प्रकार की जो फोर्स होगी वो इसकी कन्वेंशनल कैपेबिलिटीज के साथ टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट को मिला के आगे चलेगी। मतलब टेक्नोलॉजिकल लैंडस्केप को ध्यान में रखते हुए, सारी एडवांस टेक्नोलॉजीज को यूज में लाते हुए हमें अपनी मिलिट्री फोर्सेस को एडवांस करना है। और एक ऐसी अप्रोच पकड़नी है which focuses on breaking down civil military silos. अब ये सिविल मिलिट्री साइलोस का मतलब क्या है? मिलिट्री अपना अलग साइलो में काम करती है, सिविल अपना अलग साइलो में काम करती है। जितना मुझे समझ में आ रहा है, आप ये कह सकते हो कि जैसे पुलिस है, अब किसी राज्य की पुलिस है और किसी हमारे देश की मिलिट्री है। ऑब्वियसली बात है हमारे जो देश की मिलिट्री है वो पुलिस वालों को कुछ नहीं समझती है। देखा जाए तो ओवरऑल लेवल ऑफ एफिशिएंसी में ऑब्वियसली बात है पुलिस वाले मिलिट्री से कॉम्पीट नहीं कर सकते। लेकिन सिविल जो फोर्सेस है हमारी, जैसे कि पुलिस फोर्सेस हो गई और जो मिलिट्री फोर्सेस हैं, सीएपीएफ हो गई, आर्मी हो गई, कहीं ना कहीं इनकी साइलो अप्रोच ठीक नहीं है। कहीं ना कहीं इनको कंबाइंड तरीके से भी काम करना चाहिए when ever required. Obviously बात है एक दूसरे के डोमेन में घुसने की जरूरत नहीं है। और फिर यहाँ पे मोदी जी ने बोला है expediting the speed of decision making beside shedding the legacy system. यानी कि जब भी ये ऑर्गेनाइजेशंस काम करते हैं, इनके काम करने में ऐसी एफिशिएंसी होनी चाहिए कि इनकी स्पीड मेकिंग जो कैपेबिलिटी हो, स्पीड मेकिंग का जो एफिशिएंसी हो वो तेज हो। ये सब क्यों बोल रहे हैं मोदी जी? क्योंकि यहाँ पे वॉर का खतरा हमारे ऊपर बना हुआ है। अब बात यह है कि वॉर्स का मतलब क्या है? वॉर अब एक ऐसी चीज है जिसको आप आसानी से डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। हम ये आसानी से हम नहीं बोल सकते कि क्या हम वॉर पे हैं या हम वॉर पे नहीं हैं। पहले ये बताना बहुत आसान था कि हम वॉर पे हैं या हम वॉर पे नहीं हैं। पहले ये बताना था कि हम किसके साथ वॉर लड़ रहे हैं, कहाँ पे लड़ रहे हैं। लेकिन जब सोसाइटी टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा बढ़ गई, खासकर टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा बढ़ गई है, आज की डेट में मॉडर्न वॉर की डेफिनेशन बदल गई है। War hyper, hybrid, compound, non linear, fourth generation, next generation, contactless, cyber, अलग अलग प्रकार का हो गया है। मिलिट्री थ्योरिस्ट हैं कार्ल वॉन क्लॉजविट्स, इनका क्या बोलना है कि भाई वॉर का कैरेक्टर बदल रहा है और अब war is practically limitless in variety. बहुत अलग अलग प्रकार के वॉर्स हैं, इसीलिए इतनी अनप्रिडिक्टेबिलिटी के चलते आप कैसे एक फोर्स को मॉडर्नाइज कर सकते हो, कैसे एक फोर्स को फ्यूचर के लिए तैयार कर सकते हो, ये जो सवाल है वो आज हमारे सामने आके खड़ा हुआ है।
वॉर एक्चुअली में है क्या? वॉर है ऑर्गेनाइज्ड वायलेंस। अभी जरूरी नहीं है कि इस ऑर्गेनाइज्ड वायलेंस में खून बहे, साइबर वॉरफेयर में खून तो बहता नहीं है, लेकिन नुकसान बहुत होता है। ठीक है, ये जो वॉर है इसमें एक कॉमन फैक्टर होता है, इसको पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए किया जाता है और इसका जो रियल पर्पस है, एंड पर्पस है, वो है डोमिनेशन, यानी एक कंट्री दूसरी कंट्री के ऊपर कब्जा कर ले, ये वॉर का पर्पस होता है। ठीक है भाई, अब यहाँ पे बात की गई है यूएस की। उससे पहले देखिए क्या बताया जा रहा है। If humans are naturally political animals, war will be the proverbial state of nature and peace the aberration. कहने का मतलब ये है कि ह्यूमंस अगर नेचुरली पॉलिटिकल एनिमल्स हैं, हम लोग अगर पॉलिटिकल एनिमल्स हैं तो हम पॉलिटिक्स करेंगे ही करेंगे, और जब अलग-अलग देश पॉलिटिक्स करेंगे करेंगे तो हमारे नेचर में, हमारे पीस प्रोसेस में वॉर आएगा ही आएगा। तो हमको वॉर के साथ रह के पीस को इंश्योर करना है, और वॉर के साथ रह के अगर पीस को इंश्योर करना है तो हमें अपने आप को वॉर के लिए तैयार रखना है, और अपने आप को वॉर के लिए तैयार रखना है तो अपनी मिलिट्री को और अपनी टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज को वॉर के लिए तैयार रखना है। और उसकी शुरुआत सिर्फ इंडिया में नहीं, उसकी शुरुआत यूएसए में भी हो चुकी है। देखिए क्या बोला गया है यहाँ पे, फॉर पीस टू प्रिवेल और to be enforced, development of future force capability based on a third offset strategy was announced by US in 2014। US ने थर्ड ऑफसेट स्ट्रेटजी को अनाउंस किया था 2014 में, ताकि ये अपनी मिलिट्री को, अपनी इंटरनल फोर्सेस को एक ऐसी फ्यूचर फोर्स में बदल सकें जो कि पीस को लेके आए। अब यूएस जैसी कंट्री जिसने दुनिया में सबसे ज्यादा बवाल मचाया, दुनिया में सबसे ज्यादा वॉयलेंस, सबसे ज्यादा गुटबाजी, सबसे ज्यादा ड्रोन स्ट्राइक्स, बहुत सारे लोगों को मारना, ठीक है, ओवरऑल जो मिडिल ईस्ट की कंट्री है और जो अफगानिस्तान टाइप की कंट्रीज है, यहाँ पे तो बर्बादी ही मचा दी यूएस ने। अभी यूएस जैसा ऑर्गेनाइजेशन बोल रहा है कि पीस, तो बड़ा अजीब सा लगता है सुनने में, बट चलिए वो एक अलग बात है। तो ये यूएस की जो थर्ड ऑफसेट स्ट्रेटजी है, ये क्या कंसिस्ट करती है? It consist of cutting edge technology, exploration of new operational concepts for utilizing such technology, and retaining the best and brightest in human resource to achieve the objectives of peace. मतलब कि इस थर्ड ऑफसेट स्ट्रेटजी में यूएस ने बोला कि हम कटिंग एज टेक्नोलॉजी लाएँगे, नए ऑपरेशनल कंसेप्ट्स को डिवाइस करेंगे, उसमें नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे और ह्यूमन रिसोर्स में जो सबसे बेस्ट अवेलेबल रिसोर्स है ना हमारे पास, उसको डिप्लॉय करके अपनी काबिलियत को बढ़ाएँगे। और जब अपनी काबिलियत बढ़ जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है हमसे सब डरने लगेंगे, तो पीस आ जाएगा। यूएस के लिए पीस क्या है कि हमारी बादशाहत को तुम मान लो, हम तुम्हें जो बोले तुम वो करो, तो पीस है। अभी ऐसे पीस चल पाएगा क्या चाइना जैसी कंट्रीज के साथ? ऑब्वियस सी बात है चाइना क्या इंडिया जैसी कंट्रीज के साथ भी नहीं चल पाएगा।
फिर बात करते हैं although still in the inchoate stages, मतलब शुरुआती स्टेजेस में है यूएस की थर्ड ऑफसेट स्ट्रेटजी। ये क्या बोलता है? It focuses on promising technology areas such as robotics and system autonomy, miniaturization, big data and advanced manufacturing. यानी जो थर्ड ऑफसेट स्ट्रेटजी है यूएसए की, ये रोबोटिक्स में आगे बढ़ने की बात करता है, सिस्टम ऑटोनॉमी की बात करता है, ठीक है ना। जो भी हमारे पास हार्डवेयर है, यूएस के पास जो हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, उसको छोटा करने की बात करता है, मिनिचराइज करने की बात करता है, बिग डाटा, एडवांस मैन्युफैक्चरिंग, फिर autonomous learning system, collaborating decision making between human and machines, assisted human operations, advanced man unmanned system operations, network enabled autonomous weapons, high speed projectiles, इन सब की बात करती हैं ये यूएस की थर्ड ऑफसेट स्ट्रेटजी। फिर क्या बोला जा रहा है? Technologies like these can be expected to cause unprecedented effects and disruption by impacting cognitive and perceptual domains through weapons, soldiers, robots and cyborg. इस प्रकार की जो टेक्नोलॉजी है जिसको यूएस डेवलप कर रहा है, जिसको चाइना डेवलप कर रहा है और जिसको इंडिया डेवलप करने की कोशिश कर रहा है या एटलीस्ट अभी बात कर रहा है, अगर इस प्रकार की आप टेक्नोलॉजी डेवलप कर देते हो, इसके इफेक्ट्स, इसके रेपरकशंस, इसके disruptions, weapons, soldiers, cyborg, cyber field में, रोबोटिक फील्ड में बहुत ज्यादा होने वाले हैं। और these are strategic effects. Strategic effects मतलब आगे आने वाले समय में हमारे देश को, मतलब इंडिया जैसे देशों के पास कोई चॉइस नहीं रहेगा। हमें भी इस प्रकार से सोचना पड़ेगा, हमें भी इस प्रकार से अपने कैपेबिलिटीज को बढ़ाना पड़ेगा। नहीं बढ़ाएँगे तो हम पीछे छूट जाएँगे, ठीक है। और जरूरी यह है कि जो नए स्ट्रेटेजिक इफेक्ट्स होंगे, नई मिलिट्री कैपेबिलिटीज होगी, इसका डिप्लॉयमेंट आप किस तरीके से करोगे, ये भी कहीं ना कहीं वॉर फॉर वॉरफेयर के स्ट्रेटेजिक एंगल को सामने लेके आएगा। पहले जो वेस्टर्न स्टाइल डेमोक्रेसीज थी, जर्मनी ले लीजिए, फ्रांस ले लीजिए, इंग्लैंड ले लीजिए, ये Westphalian सोच रखती थी। अब आप बोलोगे Westphalian सोच क्या होती है? Westphalian सोच मैंने यहां पे समझा रखा है। Westphalian sovereignty या स्टेट सोवरेनिटी क्या है? This is a principle in international law. Principle क्या है ये कि भाई हर स्टेट के पास अपनी टेरिटरी के ऊपर सोवरेनिटी है। और इंटरनेशनल सिस्टम है ना सोवरेन स्टेट्स का, जिसको यूनाइटेड नेशंस चार्टर में भी इंक्लूड किया गया, ये क्या बोलता है? Nothing shall authorize the United Nations to intervene in matters which are essentially within the domestic jurisdiction of any state. यानी एक स्टेट, एक कंट्री अपने पर्टिकुलर एरिया में सोवरेन है, उसके काम में कोई फालतू की इंटरफेरेंस नहीं करेगा। अब अगर आप Westphalian अप्रोच से चलो तो दुनिया में कहीं कोई लड़ाई ना हो। डिस्प्यूटेड बॉर्डर्स अगर छोड़ दो, जैसे भी रिसेंटली अर्मेनिया अजरबैजान के ऊपर लड़ाई हो रही है, जो कि एक बहुत बड़ा डिस्प्यूटेड इलाका है। इंडिया चाइना की बात कर लो तो अक्साई चीन, हमारा अक्साई चीन है, चाइना तो कब्जा के बैठा है। चाइना अक्साई चीन की तो बात छोड़ो, और लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में घुसने की कोशिश कर रहा है, तो चाइना के हिसाब से डिस्प्यूटेड है। इंडिया पाकिस्तान में पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर हमारा चाइना बोलता है, हमारा कब्जा करके बैठा है। तो ये सब डिस्प्यूटेड इलाकों को छोड़ दो तो बाकी कोई लड़ाई नहीं होगी। क्यों? क्योंकि Westphalian अप्रोच है। लेकिन Westphalian अप्रोच आज की डेट में एप्लीकेबल नहीं होती जब चाइना जैसी कॉलोनियल माइंडसेट वाली पावर्स प्रेजेंट है इंटरनेशनल सिनेरियो में।
इसीलिए पूरी दुनिया में इस वेस्टफेलियन अप्रोच का जो कंसेप्ट था वो बेकार होता नजर आ रहा है और एक ऐसा अप्रोच अपनाते हुए अलग-अलग कंट्रीज नजर आ रही हैं जहां पे ये बहुत एग्रेसिव हो रही हैं अपने मिलिट्री पोस्चर्स में, और उसके लिए फ्यूचर फोर्स बनाने की बात हो रही है, यही फ्यूचर फोर्स जिसकी मैं बात कर रहा हूं। और हमारे chief of defence staff general Bipin Rawat साहब ये भी फ्यूचर फोर्स बनाने की बात कर चुके हैं। क्या बोलते हैं? Force on force concepts are difficult to tide over. मतलब हमारे यहाँ पे ऑलरेडी जो मिलिट्री फोर्स बनी हुई है उसको और इवॉल्व करना, और टेक्नोलॉजिकली प्रोग्रेस करवाना, और ज्यादा रिफाइन करना, एक और अलग नई फोर्स बना देना जिसमें टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्ट्स बैठे हुए, ये आसान काम नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं हम पॉजिटिव हैं, कहीं ना कहीं इनका कहने का मतलब ये है कि इंडिया को करना ही पड़ेगा, बिना करे चल नहीं पाएगा। ठीक है, ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। ठीक है, तो भाई इंडिया को हाइब्रिडाइज्ड इफेक्ट ऑफ वॉरफेयर को अडॉप्ट करने की जरूरत है। हमारे एडवर्सरी जैसे China, Pakistan, they are using hybridized effects of warfare. Hybridized effects of warfare क्या होता है कि चाइना एलएसी में एग्रेशन कर रहा है, लद्दाख में घुसा चला आ रहा है, और एट द सेम टाइम वो हमारे पावर स्ट्रक्चर्स के ऊपर साइबर अटैक कर रहा है। वो पावर स्ट्रक्चर्स के ऊपर साइबर अटैक हम लोग आज एक आर्टिकल में डिस्कस करेंगे। तो ये क्या है? ये हाइब्रिडाइज्ड वॉरफेयर है कि आप सिर्फ बॉर्डर में नहीं लड़ रहे हो, आप वॉरफेयर साइबर फील्ड में भी हमसे लड़ाई कर रहे हो, जो कि सीधे-सीधे हमारी नेशनल सोवरेनिटी को चैलेंज करता है। इसीलिए जो हमारी पुरानी दकियानुसी सोच थी ना वॉर में कि ऑर्गेनाइज्ड कैंपेन होंगे, सेंट्रल स्टाफ होगा, एक आर्मी की टुकड़ी होगी, वो दुश्मन के मूवमेंट्स को एसेस करते हुए आगे बढ़ेगी, वो सब चीजें they are a thing of a past. आज की डेट में जो आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट है ना, उसके जो पैमाने हैं, जो पैरामीटर्स हैं, वो बहुत रेवोल्यूशनरी तरीके से बदल चुके हैं और हमको उनके साथ अडॉप्ट करना आना चाहिए। ये बातें यहाँ पे बताई गई हैं। नेक्स्ट आर्टिकल चलते हैं, salutary reminder, policy makers must focus on maintaining price stability given the volatile food and fuel cost. देखिए क्या बताया गया, with just over 2 weeks left to the March 31 deadline for the government and RBI to complete the quinquennial review. Quinquennial review क्या होता है? एवरी 5 ईयरली रिव्यू, 5 साल के बाद एक रिव्यू होता है। तो 2 हफ्ते बचे, मार्च 31 की डेडलाइन आने वाली है गवर्नमेंट की और आरबीआई की। क्विनकेनुअल रिव्यू होगा current inflation target under the monetary policy framework. Monetary policy framework के अंदर एक नियम बनाया गया है कि भाई चार प्लस माइनस दो, यानी 2% से नीचे नहीं जाना चाहिए इन्फ्लेशन, 6% से ऊपर नहीं जाना चाहिए। अभी इन्फ्लेशन को हम कितना कंट्रोल में कर पाए, इन्फ्लेशन के पैरामीटर्स कैसे चल रहे हैं, इन चीजों के ऊपर 31 मार्च को बैठ के रिव्यू होगा। मतलब रिव्यू चल रहा है, 31 मार्च तक रिव्यू करना ही करना, और ये 5 ईयरली रिव्यू है।
ओके, अब जब ये इस रिव्यू की बात हो रही है, इन्फ्लेशन में इंडियन इकोनॉमी कैसे परफॉर्म हो रही है, इसके लिए लेटेस्ट सीपीआई के डाटा को देखना जरूरी है। एक्चुअली में फरवरी 2021 का इन्फ्लेशन डाटा आ गया है और रिटेन इन्फ्लेशन जो बोलता है आपका फरवरी 2021 का सीपीआई, ये बोलता है कि भाई फरवरी में इन्फ्लेशन पहुंच गया 5.03%। अब अगर आप 2 से 6% का ब्रैकेट देखो इन्फ्लेशन का, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में नजर आ रहा है, 5.03% is not more than 6%। लेकिन अगर आप जनवरी 2021 के इन्फ्लेशन से कंपेयर करो, जनवरी 2021 में इन्फ्लेशन था 4.06%, तो कहीं ना कहीं 100, almost 100 basis points, to be precise 97 basis points inflation बढ़ता नजर आया है फरवरी 2021 में when compare to जनवरी 2021। उसका रीजन ये हो सकता है कि चूंकि जनवरी में इन्फ्लेशन कम हो गया था तो चीजों के दाम कम हो गए थे, तो बेस इफेक्ट आ गया था, दाम कम है, उसके बाद जो भी दाम पड़ेंगे तो परसेंटेज इंक्रीज ज्यादा दिखेगा। तो एक बेस इफेक्ट इसके लिए रिस्पॉन्सिबल बताया जा रहा है कि भाई 100 बेसिस पॉइंट बढ़ गया आपका, एक परसेंटेज इंक्रीज 100 बेसिस पॉइंट होता है, याद रखिएगा। और बेस इफेक्ट यहाँ पे एक और रिस्पेक्ट में बताया जा रहा है। एक्चुअली फरवरी 2020 में क्या हुआ था कि चीजों के दाम काफी स्टेबलाइज हो गए थे, तो फरवरी 2020 के रिस्पेक्ट में जब फरवरी 2021, चूंकि ये जो परसेंटेज इन्फ्लेशन मेजर किया जाता है ना, ये पिछले फाइनेंशियल ईयर के उस पर्टिकुलर मंथ के रिस्पेक्ट में किया जाता है। तो फरवरी 2021 में ये जो 5% का इन्फ्लेशन दिखाया जा रहा है वो फरवरी 2020 के रिस्पेक्ट में दिखाया जा रहा है। तो चूंकि फरवरी 2020 में जो बेस इफेक्ट था वो कम था, दाम कम हो गए थे चीजों के, तो ऑब्वियस सी बात है फरवरी 2021 में फरवरी 2020 के कम दामों के रिस्पेक्ट में 5% का इन्फ्लेशन थोड़ा ज्यादा हमको होता नजर आ रहा है। जब यहां से एक चीज क्लियर नजर आ रही है, फूड और फ्यूल के दाम ओवरऑल इकोनॉमी की प्राइस स्टेबिलिटी को थोड़ा खतरा पहुंचाते नजर आ रहे हैं। कैसे खतरा पहुंचाते नजर आ रहे हैं? तो अर्ली फरवरी में आरबीआई ने यह बोला था कि भाई पल्सेस और एडिबल ऑयल्स के दाम बढ़ेंगे। अगर आप पल्सेस और एडिबल ऑयल्स के दाम देखो रिस्पेक्टिवली कुछ महीनों में, कुछ महीनों में, तो कहीं ना कहीं ये जो आपका पल्सेस और ऑयल के दाम है वो बढ़े हैं। और अगर आप क्या बोला गया in case of the latter edible oils की बात करो, एडिबल ऑयल्स में इन्फ्लेशन फरवरी 2021 में 20.8% था। तो पल्सेस और एडिबल ऑयल्स के दाम बढ़ेंगे, ये आरबीआई ने अर्ली 2 फरवरी में ही बोल दिया था। और जब फाइनली डाटा निकल के आया तो सही में पल्सेस और एडिबल ऑयल्स के दाम बढ़े हैं और एडिबल ऑयल्स के दाम 20.8% से बढ़े हैं फरवरी 2021 में when compare to फरवरी 2020। फिर आगे बात करो तो भाई दो और की सोर्सेज ऑफ प्रोटीन, मीट और fish and eggs, meat and fish and eggs, इनमें जो दाम बढ़े हैं, इन्फ्लेशन है वो 11% का है फरवरी 2021 में when compare to फरवरी 2020। ये याद रखिए कि आप किस मंथ से कंपैरिजन कर रहे हो।
फिर आप बात करिए तो देखिए सब्जियों की कॉस्ट थोड़ी सी कम हो रही है, अच्छी बात है, लेकिन सब्जियों की कॉस्ट के कम होने की जो स्पीड है वो उतनी नहीं है। जनवरी 2021 में सब्जियों की दामों में डिफ्लेशन आया था 15.8% का, माइनस फिफ्टीन पॉइंट एट परसेंट का। फरवरी 2021 में जो डिफ्लेशन है वो कम है, माइनस सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट है। तो जितनी तेजी से सब्जियों के दाम घटे जनवरी 2021 में, उतनी तेजी से सब्जियों के दाम नहीं घटे फरवरी 2021 में, लेकिन फिर भी घटे, यही बड़ी बात है। उसके बाद अगर आप फूड और बेवरेजेस को एक कंबाइंड कैटेगरी मान लो तो फूड और बेवरेजेस कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का 54.2% वेटेज रखते हैं और इनमें 160 बेसिस पॉइंट्स का इन्फ्लेशन बढ़ा है when compare to January's data. जनवरी 2021 में फूड एंड बेवरेज में इन्फ्लेशन था 2.67%, फरवरी 2021 में इन्फ्लेशन हो गया 4.25%। तो महीने वाइज का डाटा है, अब ऑब्वियस सी बात है आपको महीने वाइज के डाटा को याद करने की जरूरत है नहीं। जब भी इस प्रकार के डाटा रिलीज होते हैं मैं आपके साथ डिस्कस जरूर करता हूँ, चूंकि एडिटोरियल्स में इनकी कवरेज होती है, थोड़ा आपकी बेसिक इकोनॉमिक अंडरस्टैंडिंग अच्छी होती है, लेकिन इन सब डाटा को ना आपको नोट्स बनाने की जरूरत है, ना कहीं रटने की जरूरत है। रीजन भी कि जनवरी का डाटा आया तब डिस्कस किया, फरवरी का आया तब डिस्कस किया, मार्च का आएगा तब डिस्कस करूंगा, अप्रैल मई जून, तो अब किसका किसका रटोगे, ठीक है भाई। फिर यहाँ पे बात की जा रही है कि एक और टेंशन वाली बात है कि इन्फ्लेशनरी प्रेशर बढ़ रहा है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के प्राइस की वजह से। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के प्राइस बढ़ रहे हैं, उसकी वजह से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। अभी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ेंगे तो ट्रांसपोर्ट के भी दाम बढ़ेंगे। या बात की जाए ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन सेक्टर की, तो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन सेक्टर में भी इन्फ्लेशन देखने को मिला है। जनवरी 2021 में इन्फ्लेशन था ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन सेक्टर में 9.3% का, और ये 200 बेसिस पॉइंट से ज्यादा से भी बढ़ा है। यानी कि फरवरी 2021 में ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन में इन्फ्लेशन पहुंच गया है 11.4%। डीजल के दाम एज यूजुअल ज्यादा है। देश के बहुत से भागों में डीजल 85 रुपीज पर लीटर पहुंच गया, और आपको पता है कि हमारी देश की इकोनॉमी को ड्राइव करता है डीजल। डीजल बहुत सी चीजों में इस्तेमाल किया जाता है, चाहे आपकी कार्स हों, बसें हों, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के व्हीकल्स हों, हर जगह पे डीजल इस्तेमाल होता है। इनफैक्ट लॉजिस्टिक व्हीकल्स में वो जो ट्रक्स होती है ना, बसेस होती है ना, जो बड़े-बड़े कैरियर व्हीकल्स होते हैं, वो सब डीजल भर भर के सामान को एक जगह दूसरी जगह लेके जाते हैं। तो ट्रांसपोर्ट सेक्टर में ये जो डीजल है ये बहुत मेजर रोल प्ले करता है। तो डीजल के दाम बढ़ेंगे तो लॉजिस्टिक के दाम बढ़ेंगे, लॉजिस्टिक के दाम बढ़ेंगे तो हर वो चीज जो ट्रांसपोर्ट हो रही है उसके दाम बढ़ेंगे। फिर भाई Brent crude oil futures, Brent crude oil एक आप कह सकते हैं जैसे कि West Texas Intermediate crude oil, उसी प्रकार से ब्रेंट क्रूड ऑयल ये यूएस यूके के पास जो प्रोडक्शन आप कह सकते हो इलाका है, वहां से जो ऑयल प्रोड्यूस होता है उसको ब्रेंट क्रूड बोलते हैं। तो ब्रेंट क्रूड की इंटरनेशनल जो कॉस्ट है वो बढ़ रही है, ठीक है। पिछले तीन महीनों का एवरेज देखा जाए 11 मार्च के लगभग पे तो 40% दाम बढ़े हैं इंटरनेशनली तेल के। तो कहीं ना कहीं ऑब्वियस ही बात है, ये जो बड़े-बड़े मेजर ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशंस हैं इन्होंने आउटपुट कट्स किए हैं, अपने आउटपुट को कम किया। तो आउटपुट कम करने के चलते इंटरनेशनल मार्केट में तेल के दाम बढ़ रहे हैं, और तेल के दाम बढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है।
अब यहाँ पे एक बड़ा पिक्यूलियर सा व्यू पॉइंट दिया हुआ है। मैंने आपको अक्सर कर बताया है कि जब इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, लेकिन इकोनॉमिक एक्टिविटी खासकर कोरोना के समय पे इंडिया में कम थी, लोगों के अंदर रिस्क टेकिंग एबिलिटी कम थी, लोग ज़्यादा धंधा नहीं कर रहे थे, उस समय पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स का यह बोलना था कि भले ही हमारी करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाए, फिस्कल डेफिसिट बढ़ जाए, इन्फ्लेशन बढ़ जाए, लेकिन फिर भी सरकार को एक ईजी मनी पॉलिसी लेके चलनी चाहिए, क्योंकि हमारे देश की डेवलपमेंट अभी करने जरूरी है, लॉन्ग टर्म में चीजें स्टेबलाइज हो जाएंगी। यहाँ पे आरबीआई के रिसर्चर्स क्या बोल रहे हैं? आरबीआई के रिसर्चर्स बोल रहे हैं कि 2 से 6% के बैंड में इन्फ्लेशन को रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर हम आने वाले समय में इन्फ्लेशन को ओवरशूट कर जाते हैं, भले ही हम अपनी इकोनॉमी में ग्रोथ को प्रायोरिटाइज करें, ग्रोथ को प्रायोरिटाइज करने के लिए सरकार खूब सारा पैसा इन्वेस्ट करे इकोनॉमी में, इकोनॉमी में लिक्विडिटी ज्यादा रहे, सब कुछ अच्छा है, लेकिन अगर इन्फ्लेशन 6% से ऊपर चला जाता है तो प्राइस स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, और अगर प्राइस स्टेबिलिटी नहीं रहेगी तो economy will on be a perilous path. यानी साफ-साफ सरकार ने अपना व्यू पॉइंट यहाँ पे दिखा दिया है। सरकार के हिसाब से, आरबीआई की खुद के रिसर्च के हिसाब से इनकी प्रायोरिटी ये है कि इन्फ्लेशन को 2 से 6% के बैंड में रखा जाए। 6% का बैंड इन्फ्लेशन क्रॉस नहीं करना चाहिए। अगर वो क्रॉस करता है तो लॉन्ग टर्म में इकोनॉमी को नुकसान होगा, चाहे आप कितनी भी डेवलपमेंट कर लो। कहीं ना कहीं ये बात सही है, बताता हूं क्यों। आप बिल्कुल सेविंग नहीं करोगे। मान लीजिए आपके पास आज की डेट में 100 रुपए हैं, आप मान लो कोई एक ऐसी नौकरी कर रहे हो जहां पे आपको 60,000 रुपए महीने की तनख्वाह मिलती है, ठीक है। अब आप 60,000 रुपए महीने की तनख्वाह कमाते हो, क्या एक्सपेक्ट करते हो कि अगले साल आपकी तनख्वाह कितनी हो जाएगी? अनटिल अनलेस कुछ बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं करते, हो सकता है 60,000 से बढ़ा के 62,000 कर दी जाए या 65,000 कर दी जाए, हम्म, ठीक है। हालांकि 60,000 से बढ़ के 65,000 सालाना के बेसिस पे तनख्वाह बढ़े इतनी तेजी से नहीं बढ़ती है नॉर्मल कर जॉब्स में। इन्फ्लेशन अगर हर साल 7%, 8%, 9% से बढ़ेगा तो आपकी तनख्वाह के बढ़ने का कोई मतलब नहीं है, आपकी तनख्वाह इनफैक्ट घट रही है। क्योंकि देखिए 60,000 से मान लीजिए कि आपने अपनी तनख्वाह को बढ़ाया 65,000 किया, तो जो 5,000 का इंक्रीमेंट है, या फिर थोड़ा और आसान कर देता हूं, आपने 60,000 से बढ़ा के 66,000 किया तो 6,000 रुपए तनख्वाह बढ़ी। 6,000 रुपए कितना है 60,000 का? 10%, तो आपकी तनख्वाह सालाना 10% बढ़ी, इतनी बढ़ती नहीं है। और मान लीजिए इन्फ्लेशन भी बढ़ा 10%, तो आप तो उसी लेवल पे रहे ना। मान लीजिए इन्फ्लेशन बढ़ जाता 12%, तो इफेक्टिवली आपकी तनख्वाह बढ़ती नहीं, घट जाती। तो एक लिमिट से ज्यादा जब इन्फ्लेशन होने लगता है ना, तो लोगों के हाथ में जो पैसा होता है ना, उसकी वैल्यू गिरने लगती है। जो रियल वर्थ होती है उस मनी की जो लोगों के हाथ में होता है, उसकी वैल्यू गिरने लगती है। तो इससे लोग डिप्रेस होने लगते हैं। इससे लोगों को लगता है कि हम तो इतनी मेहनत कर रहे हैं लेकिन हमारे पास तो ठीक-ठाक पैसा आ ही नहीं रहा है, तो मतलब क्या इतनी मेहनत करने का। एक ओवरऑल निगेटिव सेंटिमेंट डेवलप होता है इकोनॉमी में, जो कि इकोनॉमी के लिए सही नहीं है।
ठीक है, नेक्स्ट करते हैं summit spirit, the Quad broadens India's interest in the geopolitical horizons further. देखिए वर्चुअल समिट हुई, क्वाड लीडर साथ में आए, लास्ट वीक हुई थी। ओके, यहाँ पे अब देखा जाए तो क्वाड में क्या-क्या हुआ, तो क्वाड का जो भी बातें हुई ब्रॉड सब्सटेंस और डीप सिंबॉलिज्म था। ऐसा नहीं था कि खाना पूर्ति करने के लिए लीडर्स मिले और बातचीत करके साइड हो गए। बहुत सारे अनाउंसमेंट्स यहाँ पे हुए हैं, जैसे कि यूएस प्रेसिडेंट बाइडन जो कि इस मीटिंग को हेड कर रहे थे, होस्ट उन्होंने किया था, मॉरिसन जी मतलब मोदी जी हमारे देश के, सुगा जी जापान के, मॉरिसन जी ऑस्ट्रेलिया के, इन सबने बैठ के बातचीत करी और उन्होंने बोला कि भाई एक वैक्सीन इनिशिएटिव हम आगे लेके आएँगे। ठीक है, ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप बनाया गया क्रिटिकल टेक्नोलॉजी को लेके, क्लाइमेट चेंज को लेके। ये जो वैक्सीन इनिशिएटिव है ये बहुत इंपॉर्टेंट है from the perspective of each and every country. Vaccine initiative में बोला गया कि 2022 के एंड तक एक बिलियन वैक्सीन बनाई जाएँगी इंडिया के अंदर। इन वैक्सीन को बनाया जाएगा यूएस की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, जिसके लिए पैसा जापान से आएगा और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स ऑस्ट्रेलिया से आएँगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस वैक्सीन का दिया जाएगा। अब वैक्सीन डिप्लोमेसी में चार कंट्रीज मिलकर काम कर रही हैं। इस एक कंबाइंड स्टेप को आप बेकार नहीं कर सकते। इंडिया के लिए बहुत यूजफुल है क्योंकि इंडिया के फार्मास्यूटिकल सेक्टर को इससे और बूस्ट मिलेगा। जब यूएस की टेक्नोलॉजी आ रही है, जापान का पैसा आ रहा है, तो हमारा तो फार्मास्यूटिकल सेक्टर आगे आएगा ना। Bulk drugs, special economic zones बनेंगे एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के लिए। हमारी जो इंपोर्ट डिपेंडेंस है चाइना के ऊपर वो कम होगी। बहुत अच्छे इसके पॉइंट्स है। तो मैं बोलूँगा कि जो वैक्सीन इनिशिएटिव है, this is the key point of this Quad initiative. आगे बात करते हैं, तो ये जो रिसेंट क्वाड वर्चुअल समिट हुआ है ना, इसमें जो एक बिलियन वैक्सीन बनाने वाली बात है ना, इस पॉइंट को याद रखिएगा। This point is very important for your notes. Next बात करते हैं, the four Quad countries will ensure emissions reductions based on the Paris Accord. Paris Accord के हिसाब से जो एमिशंस कम करने की बात की गई है और डेढ़ डिग्री तक टेम्परेचर को कंट्रोल करने की बात की गई है, इसमें भी ये कंट्रीज बहुत प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व हो रही हैं। इन्होंने बोला कि ये लोग कॉपरेट करेंगे टेक्नोलॉजी में, सप्लाई चेन्स में, फाइव जी नेटवर्क्स में, बायोटेक्नोलॉजी में। सप्लाई चेन्स में ये जो चाइना के ऊपर ओवर डिपेंडेंस है, इसको कम करने की कोशिश की जा रही है। ऑब्वियस ही बात है, सीधे सीधे चाइना का नाम नहीं लिया जा रहा है, बट फिर भी चीजें ठीक करने की कोशिश की जा रही है। फिर भाई यहाँ पे एक ज्वाइंट स्टेटमेंट दिया गया, पहली बार क्वाड में एक ज्वाइंट स्टेटमेंट दिया गया जिसका टाइटल है स्पिरिट ऑफ द क्वाड। ठीक है भाई, हालाँकि अलग-अलग स्टेटमेंट्स भी आए हैं लीडर की तरफ से, लेकिन एक ज्वाइंट स्टेटमेंट भी आया है और ये बोला गया है कि एक इंडो पैसिफिक रहेगा that is free from coercion. अच्छी बात है भाई। फिर यहाँ पे जी सेवन समिट की बात की गई है। ठीक है, ये जो लीडर्स हैं ये सब जी सेवन समिट में भी मिलेंगे। और क्वाड की एंगेजमेंट में बाइडन एक बात और बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इंटरनेशनल मल्टीलैटरल अलायंसेस में, रीजनल अलायंसेस में अमेरिका is back. America हमेशा से मल्टीलैटरल अलायंसेस में बहुत आगे रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के समय पे ये लोग मल्टीलैटरल अलायंसेस से पीछे हट रहे थे।
अब यहाँ पे यूएस फिर से मल्टीलैटरल अलायंसेस में बोल रहा है कि यस अमेरिका is back, हम मल्टीलैटरल अलायंसेस में आपके साथ पार्टिसिपेट करेंगे। ठीक है भाई। फिर आगे बात की जाए तो कुछ और वजह भी हैं यहाँ पे क्वाड में इन्वॉल्व होने की अपनी कंट्रीज की अलग-अलग। अगर आप बात करो तो ऑस्ट्रेलिया और जापान जैसी कंट्रीज की मैरीटाइम टेंशन है चाइना के साथ, ट्रेड और टेलीकम्युनिकेशन इशू है चाइना के साथ, इसलिए वो क्वाड पार्टनरशिप में इन्वॉल्व होके अपने आप को चाइना के ऊपर ना डिपेंड बना के एक अपने कह सकते हो कि पोर्टफोलियो को ब्रॉडन करना चाहते हैं, डीपर लेवल्स ऑफ कॉपरेशन बनाना चाहते हैं यूएस और बाकी कंट्रियों के साथ, खासकर इंडिया के साथ। फिर भाई कहीं ना कहीं क्वाड के साथ कॉपरेशन इंडिया के लिए यूजफुल है। बहुत एक लंबा ऑलमोस्ट एक साल गया है एलएसी पे टेंशंस का, सात आठ महीने तो गए ही गए हैं। तो इस क्वाड से इंडिया की फार्मास्यूटिकल प्रोग्रेस बढ़ेगी, इंडिया के यहाँ टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप्स बढ़ेंगी, तो हमारा रिसर्च और डेवलपमेंट का जो इकोसिस्टम है वो आगे आएगा। रीजनल कॉपरेशन होगा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स पे। अगर जापान और यूएसए का पैसा इंडिया के अंदर आता है तो इंडिया का फाइनेंसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव होगा। हम चाइना के रिस्पेक्ट में कहाँ पीछे हैं? सबसे इंपॉर्टेंट चीज जहाँ पर हम चाइना से पीछे हैं वो है फाइनेंसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग हमारे देश की कमजोर है। कहीं ना कहीं जापान और यूएस जैसी कंट्रीज के साथ इन्वॉल्व होके हम अपनी इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग की जो डेफिनेशी है, डेफिशिएंसी है विद रिस्पेक्ट टू चाइना, इसको कुछ हद तक तो कम कर ही सकते हैं। बिल्कुल ही अगर हम चाइना से कंपीट ना कर पाए तो थोड़ा हम अपने डिसएडवांटेज को जरूर कम कर सकते हैं, ये बात यहाँ पे बोली गई है। लेकिन इस पूरी मीटिंग को आप इस प्रकार से मत लीजिए कि भैया एकदम ही चाइना को चैलेंज दे दिया गया है, थ्रोइंग डाउन अ गॉन्टलेट। जो नई यूएस की सरकार आई है वो कहीं ना कहीं चाइना के साथ अपने रिश्ते को अच्छा करना चाहती है। रिसेंटली आप देखोगे तो यूएस सरकार ने अलास्का में बीजिंग के टॉप डिप्लोमेट्स के साथ बैठ के बातचीत करी। फिर अगर आप बात करो तो जापान और ऑस्ट्रेलिया के लिए चाइना सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। और एक बार ये जो रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप पंद्रह नेशन का बना हुआ है ये चालू हो गया तो कहीं ना कहीं ओवरऑल चाइना की जो इंगेजमेंट है जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ वो बढ़ जाएगी। इंडिया ऑब्वियसली बात है आरसीईपी का मेंबर नहीं है। इंडिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है आपका ये क्वाड? क्वाड इसलिए इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, और इनफैक्ट चाइना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चाइना से हम लोग अभी भी बहुत सारे ऐसे इंपोर्ट्स मंगाते हैं जिनको बनाने की ताकत हमारे पास नहीं है, और दूसरी कंट्री से मंगा नहीं सकते क्योंकि दूसरी कंट्री से मंगाएंगे तो महंगे पड़ेंगे। तो ओवरऑल हमारी जो एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस है और ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस है वो खत्म हो जाएगी। तो बेसिकली यहाँ पे क्वाड की जो शुरुआत हुई है ना वो परफेक्ट तरीके से हुई है। क्वाड जैसे जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं ना वो शुरू में टेक्नोलॉजिकल फाइनेंसिंग कोऑपरेशन पे चलते हैं, और धीरे-धीरे जब इन कंट्रीज के ओवरऑल फॉरेन पॉलिसी पैरामीटर्स एक जैसे होने लगते हैं ना, तो ये ऑर्गेनाइजेशंस मिलिट्री अलायंसेस में भी बदल जाते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं है इनकी मिलिट्री अलायंसेस में बदलने की, लेकिन एकदम से इनको मिलिट्री अलायंस में बदल जाना कोई मेजिक बेसिक पर्पस सर्व नहीं करेगा। ऐसा तो है नहीं कि चाइना के साथ हमारी जंग चल रही हो, वो अलग बात है साइबर वारफेयर चल रहा है, एलएसी पे स्टैंड ऑफ हुआ है, बट ये जंग नहीं है।
तो ऐसे केसेस में ज़रूरी यह है कि हम अपने टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाएं, और वही हो रहा है, सीधे सीधे चाइना से लड़के कुछ मिलने वाला है नहीं, बेकार में एनर्जी वेस्ट होगी, आप एंड में कुछ अचीव नहीं करोगे। तो this is the best way to move forward जो कि क्वाड कंट्रीज यहाँ पे कर रही हैं। फाइनली बात करते हैं forestalling a cyber Pearl Harbor. It would be grievous error if India were to underestimate the extent of cyber threat it faces, especially from China. भाई हमारे सामने साइबर फोर्स में, साइबर अटैक में जो भी आप कह सकते हो चैलेंजेस आ रहे हैं चाइना की तरफ से, बहुत बड़े हैं। एक जो रिपोर्ट आई थी कि भाई चाइना की हैकर्स ने इंडिया के ऊपर अटैक किया है, रिकॉर्डेड फ्यूचर की ये रिपोर्ट थी। अगर आपने इस रिपोर्ट को नहीं देखा है तो मेरी एक वीडियो देख लीजिए। एक वीडियो यहाँ पे एक हफ्ते पहले मैंने बनाई, did China hack India's power infrastructure. यहाँ पे जो रिकॉर्डेड फ्यूचर की रिपोर्ट आई है ना, ये रिपोर्ट क्या बोलती है और उसके अगेंस्ट में हमारी सरकार क्या बोलती है, उसके बारे में मैंने बातचीत करी है। महाराष्ट्र की सरकार के जो मिनिस्टर हैं उनका ये बोलना है कि हाँ भाई ये जो अटैक है वो चाइना की तरफ से आया है। भारत सरकार का ये बोलना है कि नहीं भाई ये अटैक चाइना की तरफ से नहीं आया, ये हमारा कुछ इंटरनल फेलियर हुआ था। तो ये पहली वीडियो आपको रिकॉर्डेड फ्यूचर की रिपोर्ट के बारे में बताएगी, हमारी सरकार का क्या बोलना है ये बताएगी, और चाइना किस हद तक हमारे इंडियन पावर इंफ्रास्ट्रक्चर को हैक करने की ताकत रखता है इसके बारे में बताएगी। प्लस साइबर अटैक्स को कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है, चाइना इंडिया के ऊपर एक साइबर अटैक लॉन्च कर सकता है, CERT In computer emergency response task force का क्या काम है, इसके बारे में आठ महीने पहले भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप चाहो तो इसको भी देख सकते हो। तो ये बेसिक चीजें हैं, इनको आप देख लो, आपको चीजें थोड़ी सी क्लियर हो जाएंगी। अब इस प्रकार के जो इवेंट्स होते हैं ना, they are basically a wake up call for India. कहीं ना कहीं इंडिया को यहाँ पे जग जाना चाहिए, हमें खतरा है, हम बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं अगर हम अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं इस बात को कि हमारे सामने जो एक्सटेंट है साइबर थ्रेट का to be posed by China, ये बहुत बड़ा है। इंडिया की जो गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, जिसमें एक है NCIIPC, National Critical Information Infrastructure Protection Centre, दूसरी CERT In, India Computer Emergency Response Team. ये कहीं ना कहीं इन टीम्स को जरूर पता होगा कि चाइना का जो एग्रेसिव साइबर कैंपेन है, रिकॉर्डेड फ्यूचर की जो रिपोर्ट है, ये किस हद तक सही है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, इस तरीके के ऑर्गेनाइजेशंस पब्लिकली, पब्लिकली कभी भी, तो ये ऑर्गेनाइजेशंस कभी भी इस बात को एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि इंडिया के ऊपर एक अटैक हुआ है चाइना की तरफ से। क्यों नहीं एक्सेप्ट करेंगे? क्योंकि इस प्रकार की जो रिपोर्ट्स के, इस प्रकार की जो न्यूज़ के जो पॉलिटिकल फॉलआउट्स होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं। आप लोगों को जवाब नहीं दे पाओगे कि भाई हमारे इतने क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर चाइना ने अटैक कर दिया, इंडिया की एजेंसीज क्या हो रही थी, इस प्रकार की चीजें यहाँ पे होने लगती हैं। अगर आप देखो तो अर्ली 2020 से ही रिकॉर्डेड फ्यूचर क्या बोल रहा है कि अर्ली 2020 से ही there has been an observation of a large increase in suspected targeted intrusion activity against Indian organisations from Chinese state sponsored groups. Early 2020 से ही चाइनीज स्टेट स्पॉन्सर्ड ग्रुप्स की तरफ से इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर टारगेटेड अटैक्स होने लगे थे, infrastructure targets, power sector, ports. और अक्टूबर 2020 में ये जो अटैक हुआ था ये हमारी 10 डिस्टिंक्ट पावर सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर हुआ और दो इंडियन पोर्ट्स के ऊपर भी हुआ। और ये जो अटैक्स करवाए गए ना, ये करवाए गए एक नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है एक्सियोमैटिक सिम्टोट। यहाँ पे एक शब्द लिखा हुआ है वेरिसिमिलिट्यूड। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है the appearance, the appearance of being true और रियल। मतलब कोई एक चीज जो हमारे सामने आई है, हमें कंफर्म नहीं है कि सही है कि नहीं सही है, लेकिन वो सही लग रही है, it appears to be true. Actually में इसका मतलब यहाँ पे इस कंटेक्स्ट में ये है, what adds to be the verisimilitude of these revelations. मतलब ये जो रेवलेशंस है, रिकॉर्डेड फ्यूचर ने बोला है कि इंडिया के इतने बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर साइबर अटैक हुआ है, तो इसमें वेरिसिमिलिट्यूड मतलब क्या है कि भाई ये जो रेवलेशंस हैं, ये जो बता रहा है रिकॉर्डेड फ्यूचर, ये सही लग रहे हैं। और ये रेवलेशन क्या है? रेवलेशन इस बात से भी सही लग रहा है। रेवलेशन मतलब कि रिकॉर्डेड फ्यूचर ने ये जो रिपोर्ट दी कि भाई इंडिया के पावर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर साइबर अटैक हुआ है, ये अपीयर्स टू बी ट्रू, ठीक है भाई। और ये जो अटैक हुआ है ये नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सियोमैटिक सिम्टोट के थ्रू हुआ है। और इसके लिए जिन सर्वर्स का इस्तेमाल किया गया उसका नाम है रेडिको। रेडिको क्या है? It is a China linked activity group जो इंडिया के पावर सेक्टर को टारगेट करता है और ये हमारे पावर सेक्टर को क्रिपल करता है थ्रू अ मालवेयर जिसका नाम है शैडो पॉड। शैडो पॉड क्या है? It is a network intrusion malware जो कि एफिलिएटेड है Chinese ministry of state security से और पीपल लिबरेशन आर्मी से। इस शैडो पैड को यहाँ पे एक बैकडोर ट्रोजन मालवेयर भी बोलते हैं। इसका एक सीक्रेट पाथ है, चुपचाप से ये कमांड और कंट्रोल सेंटर में घुस के की इंफॉर्मेशन को निकाल के चाइना की एजेंसीज तक पहुँचा पाता है। और आगे आने वाले समय में अगर फ्यूचर डिजिटल है, जो कि है, आप देखें इंडिया में हर चीज सरकार डिजिटल कर रही है, तो अगर हर चीज डिजिटल है और चाइना ने एक फुल स्केल ऑफेंसिव यहाँ पे लॉन्च कर दिया, तो कहीं ना कहीं हमें एक पोटेंशियल काउंटर ऑफेंसिव लॉन्च करना पड़ेगा Cyber Pearl Harbour. इसमें हम चाइना के ऊपर अटैक नहीं करेंगे, पहले हम अपने आप को बचाएँगे। जो सबसे पहली यहाँ पे आप कह सकते हो इंडिया के सामने जरूरत है वो ये है कि भैया अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बचाओ, चाइना के ऊपर अटैक करना तो अभी भूल जाओ। और चाइना सिर्फ इंडिया के ऊपर अटैक नहीं कर रहा है, चाइना देश के और बहुत से देशों के ऊपर, दुनिया के और बहुत से देशों के ऊपर अटैक कर रहा है। देखिए क्या लिखा हुआ है, Across the world, Beijing does not appear to be engaged in a major cyber offensive directed not only against countries like India but against many advanced nations. Australia में भी रिसेंटली पावर फेलियर हुआ था, बोला गया चाइना ने करवाया। चाइना ने बहुत बार यूएसए के ऊपर भी टारगेटेड मिलिट्री अटैक्स करवाए हैं, साइबर अटैक्स करवाए हैं। बेसिकली यूएस ने बहुत लंबे समय से इल्जाम लगाया कि रशिया ने इसके ऊपर साइबर अटैक किए हैं। जो यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए थे 2016 के, उसमें ऐसा बोला गया था कि रशिया ने साइबर इन्वॉल्वमेंट करी थी। तो सिर्फ चाइना एक ऐसी कंट्री नहीं है जो इस प्रकार के साइबर अटैक्स करवाती है, यूएस रशिया खुद ये काम करते हैं, ईरान ये काम करता है, और कहीं ना कहीं इंडिया भी इसमें इन्वॉल्व हो रहा है, पाकिस्तान तो इन्वॉल्व है ही। अब चाइना इस प्रकार के अटैक करता कैसे? चाइना इस प्रकार के अटैक करता है दुनिया भर में जो सॉफ्टवेयर चलते हैं, सॉफ्टवेयर का नाम फॉर एग्जाम्पल माइक्रोसॉफ्ट।
दुनिया भर में अमेरिकन कंपनीज द्वारा बनाए गए सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल किया जाता है। उन सॉफ्टवेयर में ग्लिचेस और लूप होल ढूंढ के सिस्टम में एंट्री मार जाते हैं चाइना के हैकर्स और चाइना का ये मालवेयर। अब अगर वो एंट्री मार रहे हैं हैक करके तो कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर में कोई लूप होल है। तो ये लूप होल क्या वेस्टर्न ऑर्गेनाइजेशंस को नहीं पता था? ऐसा बोला जा रहा है कि इन वेस्टर्न ऑर्गेनाइजेशंस को ये लूप होल पता है, लेकिन ये लूप होल जानबूझ के सिस्टम बनाए जाते हैं। जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं ना वेस्टर्न वर्ल्ड की, वो क्या करती हैं, जब एक सॉफ्टवेयर बनाती हैं तो उसमें ग्लिच छोड़ देती हैं जानबूझ के। फिर क्या होता है कि उस ग्लिच के चलते कोई वायरस आएगा, कोई सिस्टम लीकेजेस होगा, तो उस वायरस को सॉल्व करने के लिए फिर एंटीवायरस निकालेंगे, एंटीवायरस बेच बेच के पैसा कमाएंगे। तो ऐसा बोला जाता है कि बड़ी बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनीज डेलिबरेटली सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स छोड़ देती हैं और बाद में उन प्रॉब्लम्स का एंटीडोट लेके आती हैं एक नए सॉफ्टवेयर के थ्रू जो वो पैसों से बेचती हैं। तो ये जो वल्नरेबिलिटीज होती हैं जिनको इंटेंशनली इन बड़ी बड़ी कंपनीज ने बनाया था, इन्हीं वल्नरेबिलिटीज का फायदा उठा के चाइना इनके सिस्टमों में घुस जाता है। ठीक है, तो चाइना ने इनकी ही जबरदस्ती की बनाई हुई कमजोरी को इस्तेमाल करके साइबर एस्पियोनाज किया। और चाइना के जो साइबर एस्पियोनाज के जो टारगेट्स हैं ना, वो बहुत बड़े हैं। फॉर एग्जाम्पल 2020 के एंड पे जब कोविड नाइन वैक्स, कोविड नाइनटीन की वैक्सीन के डिप्लॉयमेंट की बात हो रही थी, यूएस, यूरोप, यूके जैसी कंट्रीज में बहुत मेजर स्केल पे कोविड नाइनटीन पे रिसर्च चल रही थी। ये बोला जा रहा था कि दुनिया भर में कोविड नाइनटीन की डिस्ट्रीब्यूशन सप्लाई चेन्स कैसे काम करेंगी। उस समय पे एक स्फीयर फिशिंग कैंपेन चलाया चाइना ने और उन ऑर्गेनाइजेशंस को टारगेट किया जो कि कोविड नाइनटीन की वैक्सीन को स्टोर कर रहे थे, ट्रांसपोर्ट कर रहे थे, उसमें रिसर्च कर रहे थे। ये चाइनीज हैकर्स ये जानने की कोशिश कर रहे थे कि इन्होंने इन कोविड नाइनटीन की वैक्सीन्स में क्या-क्या रिसर्च की है, क्या-क्या उनके रिसर्च के डाटा निकल के आ रहे हैं, कहाँ-कहाँ पे ये लोग वैक्सीन को सप्लाई करेंगे, डिप्लॉय करेंगे। इन सब प्रकार की जो वैक्सीन रिसर्च की सस-, आपके साथ तो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, इसको साइबर अटैक्स के थ्रू चाइना ने निकालने की कोशिश की। डोनाल्ड ट्रंप ने तो खुले आम इल्जाम लगाया था चाइना के ऊपर कि हमारी कोविड नाइनटीन की रिसर्च को चाइना अपने हैकिंग कैंपेन के थ्रू कब्जाने की कोशिश कर रहा है। अभी रिसेंटली 2021 में हजारों यूएस ऑर्गेनाइजेशंस के आप कह सकते हो जो कंप्यूटर है ना, उनको हैक कर लिया गया एक चाइनीज ग्रुप हैफनियम के द्वारा। चाइनीज ग्रुप हैफनियम ने बहुत सारे यूएस के कंप्यूटर्स जिसमें माइक्रोसॉफ्ट का सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल हो रहा था, उस माइक्रोसॉफ्ट सॉफ्टवेयर में एक फ्लॉ को इस्तेमाल करते हुए ये चाइनीज ग्रुप हैफनियम ने उन कंप्यूटर्स के ऊपर अपना कंट्रोल ले लिया, ठीक है ना। और हजारों की तादाद में माइक्रोसॉफ्ट सर्वर्स यहाँ पे अफेक्ट हो रहे थे। बाद में जब ये ग्लिच पता चली तो इस ग्लिच को सॉल्व किया गया। कुल मिला के कहने का मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, साइबर एस्पियोनाज एक ऐसी चीज है जिसमें सिर्फ चाइना इन्वॉल्व नहीं है, यूएस रशिया जैसी कंट्रीज भी इन्वॉल्व है। यूएस बहुत लंबे समय से रशिया के ऊपर इल्जाम लगाता रहा है कि रशिया ने साइबर अटैक को यूएस के अगेंस्ट बहुत बार इस्तेमाल किया है। यूएस खुद कौन बहुत सीधा है, यूएस खुद भी ये काम करता है।
तो जो साइबर अटैक है, साइबर एस्पियोनाज है, ये जो कुछ भी हमको दिख रहा है ना, this is the tip of the iceberg. पूरा का पूरा माउंटेन अभी पानी के नीचे है और ये बाहर निकल के आएगा। और अगर एक फुल फ्लेज्ड साइबर अटैक हो गया तो एक नेशन अपने घुटने पे आ जाएगा। हमारी बॉर्डर पे कोई घुस के हमको नहीं मार सकता, जो कि हमारी आर्म्ड फोर्सेस खड़ी हुई हैं, हमारे पास न्यूक्लियर वेपन्स है। तो वॉर हमको वैसे डर नहीं है, हमको साइबर अटैक से ज्यादा डर है। अगर एक लिमिट से ज्यादा हमारे ऊपर साइबर अटैक हो गया तो हम अपने घुटनों पे आ जाएंगे। एकदम से सोचिए पूरे देश की बिजली कट जाएगी, देश का क्या हाल होगा, आप अंदाजा लगा सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पे हमको एक वेकअप कॉल लेनी चाहिए। हमें चाइनीज साइबर अटैक से और दुनिया के किसी भी और साइबर अटैक से अपने आप को बचाने के लिए काबिलियत को डेवलप करना पड़ेगा, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना पड़ेगा, और ये सब बातें हमको करनी ही करनी है। और अगर इसको आप चाइना के रिस्पेक्ट में बात करो, चाइना हमारे प्रति बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो रखा है, ठीक है। चाइना का जो वर्ल्ड का व्यू पॉइंट है ना, उसमें इंडिया सेट नहीं बैठ रहा है। जैसे for example China belt and road initiative चला रहा है, इंडिया ने ज्वाइन नहीं किया। चाइना जिस प्रकार से पूरी दुनिया को देखता है उस प्रकार से इंडिया नहीं देख रहा है, और इंडिया चाइना के हिसाब से इकोनॉमिक फील्ड में चलने की कोशिश नहीं कर रहा है। तो आगे आने वाले समय में चाइना बहुत लंबे समय तक इंडिया से कुछ रहने वाला नहीं है, कहीं ना कहीं इंडिया में वो कमी भी निकालेगा। इसीलिए जरूरी ये है कि चाइनीज हैकर्स और ये चाइनीज कंपनीज और सरकारें हमारे ऊपर जबरदस्ती का प्रेशर ना डाल पाएं, इसलिए हम अपना क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करें। चाइना का 2021 का जो डिफेंस बजट है ना, वो 209 बिलियन डॉलर्स का है, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट, एलिमेंट है स्ट्रेटेजिक सपोर्ट फोर्स, जिसमें साइबर वॉरफेयर को डेवलप करने की बात करी गई है। तो अगर इस प्रकार की स्ट्रेटजीज को चाइना परस्यू कर रहा है तो हमें भी प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व होकर आगे बढ़ना पड़ेगा। आर्टिकल लिखा है एम के नारायण साहब ने, फॉर्मर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, और ऑब्वियस ही बात है इनके व्यू पॉइंट्स यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट लग रहे होंगे। Thank you for watching friends, have a great day. I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो।